Hello friends, this is doctor Sunil. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं formocresol के बारे में, क्योंकि थोड़े टाइम पहले जब मैंने RCT सीरीज़ के ऊपर वीडियो बनाए थे उसके अंदर मैंने बताया था कि हम फॉर्मो की ड्रेसिंग देते हैं और उसके ऊपर टेम्प्रेरी लगाते हैं। तो मेरे कमेंट बॉक्स में एक कमेंट आया था किसी का कि सर formocresol use करना क्या सेफ़ है या नहीं। इससे पहले मैंने कभी इसके बारे में नहीं सोचा था, लेकिन जब वो कमेंट आया तब मैंने काफ़ी सारे Articles को स्टडी किया और ये चीज़ पता करी कि क्या formocresol सेफ़ होता है या नहीं। आज इस वीडियो में मैं इसी टॉपिक पे आपसे डिस्कशन करूंगा, कुछ केसेस आपको दिखाऊंगा, कुछ स्टडीज़ के बारे में आपको बताऊंगा और लास्ट में एक कंक्लूजन पर हम आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अभी तक हम formocresol क्यों यूज़ कर रहे हैं ये समझते हैं। formocresol दो काम करता है। पहला काम intracanal medicament, यानी कि ये एंटीबैक्टीरियल होता है, बैक्टीरियासाइडल इसकी प्रॉपर्टी होती है। जब भी आप रूट कैनाल करते हैं तो उसके बीच में इंटर अपॉइंटमेंट्स अगर आप देते हैं तो आप उस टूथ को ओपन नहीं छोड़ते, आप कुछ ना कुछ उसमें डाल के भेजते हैं। तो उसकी जगह जो Choice होती है काफ़ी सारे डेंटिस्ट की, वो formocresol होती है। वो कॉटन में formocresol को डिप करते हैं और then उसको प्लेस करके ऊपर टेम्प्रेरी डाल के भेज देते हैं, ताकि इंटर अपॉइंटमेंट्स के दौरान कोई भी बैक्टीरियल ग्रोथ ना हो और अगर वहाँ पर कोई बैक्टीरिया है कैनाल के अंदर तो वो भी ख़त्म हो जाए, वो फ्लोरा क्लीन हो जाए। दूसरे एंड पर formocresol का ये यूज़ है कि ये पल्प डिवाइटलाइज़र की तरह काम करता है। लाइक जब आप पेशेंट को लोकल एनेस्थीसिया देते हो और आपने देखा होगा कि जब आप RCT कर रहे हो तो भी पेशेंट को पेन हो रहा होता है, उस कंडीशन में हमें पल्प को डिवाइटल करना पड़ता है, जो काम formocresol करता है, ताकि एक बार पल्प अगर डिवाइटल हो गया तो फिर रूट कैनाल पेनलेस हो जाती है और पेशेंट को किसी भी टाइप का कोई डिस्कम्फर्ट नहीं होता है। यहाँ पर मैं आपको एक केस शो कर रहा हूँ जहाँ पर सेम यही किया गया था। यहाँ पर 37 ईयर की एक फ़ीमेल आई जिसको रूट कैनाल करवाना था 2-4 के अंदर। तो जब उसकी एक्सेस ओपन करी गई, उसकी बायोमैकेनिकल प्रिपरेशन करी गई, then उसके बाद फॉर्मो की कॉटन लेकर और उसमें डाल के एंड then temporary place करके उसको भेज दिया। 24 घंटे के बाद वो पेशेंट पेन एंड स्वेलिंग की कंप्लेन लेकर आई। जब उसको एग्जामिन किया गया तो उसकी बक्कल म्यूकोजा और जिंजाइवा के अंदर डिस्क्वामेशन देखने को मिला, वहाँ पर अल्सरेशंस देखने को मिले। तो ऐसा क्यों हुआ? आगे इस आर्टिकल के अंदर ऑथर ये बताता है कि जब हम formocresol की ड्रेसिंग देते हैं और जब formocresol प्लेस किया जाता है कैनाल के अंदर, तब क्या होता है कि वहाँ पर फॉर्मेल्डिहाइड के वेपर्स क्रिएट होते हैं। वो वेपर अगर टिश्यू के अंदर चले जाते हैं या फिर पेरियापाइकल रीजन में चले जाते हैं या फिर वो जिंजाइवा को टच कर जाते हैं। लाइक कभी आपने देखा होगा कि जब आप formocresol की ड्रेसिंग दे रहे हो और ऊपर से टेम्प्रेरी प्लेस करते हो, जब आप टेम्प्रेरी पुश करते हो तब उसमें से एक्सेस फॉर्मेल्डिहाइड या formocresol निकल के बाहर आ जाता है, जो हो सकता है कि जिंजाइवा को इरिटेट कर दे, या फिर अगर वो पेरियापाइकली पुश हो जाता है कई बार तो फिर वो पेरियापाइकल रीजन को भी इरिटेट करता है। और कई बार मैंने भी ये चीज़ ऑब्ज़र्व करी है कि जब मैं formocresol की ड्रेसिंग देता हूँ तो पेशेंट बोलता है कि मेरे को यहाँ पे बर्निंग सेंसेशन हो रहा है। That means formocresol soft tissues के लिए Cytotoxic इफेक्ट शो करता है, इसलिए ऐसा होता है। तो ऑथर भी सेम यही चीज़ एक्सप्लेन करते हैं कि यहाँ पर जो formocresol का इफेक्ट है वो Cytotoxic है, जिसकी वजह से वो अल्सरेशन और ये सारी चीज़ें कर रहा है। एनीवेज, अब इसका ट्रीटमेंट क्या होता है? कई बार जब हमारे साथ ये कॉम्प्लिकेशन हो जाए, आज तक मेरे साथ क्लिनिक पर इसको लेकर कभी कॉम्प्लिकेशन आया नहीं है, लेकिन बाई चांस अगर कभी कोई कॉम्प्लिकेशन आता है तो इसका ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं वो भी इसमें ऑथर ने बताया है। इसके ट्रीटमेंट के लिए उन्होंने सबसे पहले बीटाडिन के गार्गल उसे प्रिस्क्राइब किए, देन उसके बाद जो अल्सरेशन था उसके लिए टॉपिकल स्टेरॉइड्स दिए गए, एनाल्जेसिक्स दिए गए पेन के लिए, एंटीहिस्टामिन्स और मल्टीविटामिन्स भी दिए गए। आफ्टर वन वीक जब पेशेंट आया तो उसके सारे जो सिम्टम्स थे ये सब रिजॉल्व हो चुके थे, उसके कॉम्प्लिकेशन जा चुका था, जो अल्सरेशन था, जो इरिटेशन था, वो पेन सब कुछ जा चुका था। देन यहाँ पर ऑथर ये कहता है कि उन्होंने ड्रेसिंग को चेंज किया एंड then RCT को कंप्लीट करके फिनिश कर दिया। बट उन्होंने यहाँ पर ये नहीं बताया कि उन्होंने formocresol की जगह दूसरी ड्रेसिंग किस चीज़ की यूज़ करी। तो इसके लिए फिर मैंने आगे फर्दर स्टडी करी और ये पता करना चाहा कि formocresol की जगह हम intracanal medicament में और किस किस की ड्रेसिंग्स दे सकते हैं जो कि इससे ज़्यादा सेफ़ होती हैं। इसके लिए 2014 के अंदर सऊदी अरेबिया में स्टडी करी गई। वहाँ के जितने भी जनरल प्रैक्टिशनर्स थे उनसे सवाल किया गया कि आप intracanal medicament में सबसे ज़्यादा किस चीज़ को यूज़ करते हैं। वहाँ के जितने भी डेंटिस्ट थे मोस्टली उनका ये जवाब था कि वो intracanal medicament के लिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को यूज़ करते हैं, ना कि formocresol को। मोस्टली डेंटिस्ट का ये कहना था, क्योंकि जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है उसके कॉम्प्लिकेशंस कम होते हैं एज़ कंपेयर टू formocresol. तो एक चीज़ तो हमें यहाँ पर समझ में आती है कि intracanal medicament के तौर पे हम formocresol की जगह पर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमारी अभी तक दूसरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। दूसरी प्रॉब्लम हमारी ये थी कि हमें पल्प को डिवाइटल करना है, क्योंकि कोई भी पेशेंट ये नहीं जानना चाहता कि आप उसके मुंह के अंदर क्या कर रहे हो। अगर एलए देने के बाद भी पेशेंट को पेन फील हो रहा है और आप RCT कर रहे हो तो पेशेंट के लिए और आपके लिए दोनों के लिए ये सबसे बड़ी परेशानी होती है, क्योंकि पेशेंट आपको प्रोसीड ही नहीं करने देगा आगे, तो आप रूट कैनाल कंप्लीट कैसे करोगे। तो जो दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, मैं इसका सॉल्यूशन चाह रहा था कि कैसे हम पल्प को डिवाइटल कर सकते हैं बिना formocresol की हेल्प के।
तो यहाँ पर पुणे नासिक के अंदर, इंडिया के अंदर ही एक स्टडी करी गई जहाँ पर 100 डेंटिस्ट को पकड़ा गया और उनसे पूछा गया कि आप पल्प को डीवाइटल करने के लिए क्या यूज़ करते हो। वहाँ पर 36% डेंटिस्ट ने ये कहा कि वो formocresol use करते हैं। 56% डेंटिस्ट ने कहा कि वो पैराफॉर्मल्डिहाइड प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, लाइक जो पल्पेक्स आता है या जो डीवाइटलाइजर्स आते हैं अलग से, वो यूज़ करते हैं। और आपको ये बता दूं कि वो भी Cytotoxic इफ़ेक्ट शो करते हैं। 3% ने कहा कि वो आर्सेनिक यूज़ करते हैं, जो कि थोड़ा सा डेंजरस है formocresol से भी ज़्यादा। और 5% डेंटिस्ट ने ये कहा कि वो सोडियम हाइपोक्लोराइड यूज़ करते हैं पल्प को डिवाइटल करने के लिए। इन सब में से 61% डेंटिस्ट ने आज तक किसी भी टाइप का कोई भी कॉम्प्लिकेशन इन केमिकल्स के थ्रू नहीं देखा, लेकिन बचे हुए बाकी डेंटिस्ट ने कॉम्प्लिकेशंस फेस किए हैं। That means यहाँ पर भी हमारी पल्प डिवाइटलाइजिंग की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। अगर हम कोई भी प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं, लाइक हम पल्प डिवाइटलाइजर यूज़ कर रहे हैं, हम formocresol use कर रहे हैं, वो Cytotoxic इफेक्ट शो कर ही रहा है केसेस के अंदर। और ऐसा भी नहीं कि 1 या 2% केस है, 24-25% केसेस के अंदर ये Cytotoxic इफेक्ट को शो कर रहा है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा और आगे बढ़ा, मैंने थोड़ा और स्टडी करी, तो 2017 के अंदर पोलैंड के अंदर भी इसी चीज़ के ऊपर स्टडी करी गई कि कैसे हम पल्प को डिवाइटल कर सकते हैं और उस पल्पाइटिस के पेन को कम कर सकते हैं ड्यूरिंग root canal treatment. और यहाँ पर उन्होंने दो चीज़ें बताई। पहली चीज़ कि आप पल्प डिवाइटलाइज़र यूज़ करो, और पल्प डिवाइटलाइज़र यूज़ करने से तो कॉम्प्लिकेशन हो रहे हैं। और दूसरी चीज़ उन्होंने ये कही कि आप इंट्रावाइटल रूट कैनाल करो। इंट्रावाइटल रूट कैनाल का यहाँ पर मतलब क्या है कि वो कह रहे हैं कि आप इंट्रापल्पल एलए दे दो और फिर रूट कैनाल करो। थोड़ा बहुत यहाँ पर स्लाइट पेन पेशेंट को फील होगा, लेकिन आप इसको करते करते अपनी रूट कैनाल को अचीव कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर सेम वही बात आती है कि कोई भी पेशेंट ये नहीं चाहता कि उसके मुंह में जो भी हो रहा है वो उसे पता चले। यहाँ तक कि अगर आप पेशेंट को लोकल एनेस्थीसिया दे रहे हो, उसे पूरा नम कर रहे हो और उसके बाद भी पेशेंट पेन फील कर रहा है, तो वो आपको बहुत परेशान करेगा पूरे रूट कैनाल के दौरान। और इस पोलैंड के आर्टिकल में, जो कि सबसे लेटेस्ट आर्टिकल मैंने अभी तक पढ़ा 2017 का, वो ये कंक्लूड करते हैं कि ये दोनों चीज़ें केस टू केस वेरी करती है। अगर आप पल्प डिवाइटलाइज़र का यूज़ कर रहे हो तो भी सही है, लेकिन पूरी तरह सही नहीं है। और अगर आप इंट्रापल्पल एलए देकर भी रूट कैनाल कर रहे हो तो वो भी सही है, लेकिन वो भी पूरी तरह सही नहीं है। यानी कि कोई भी मेथड परफेक्ट नहीं है, उनका ये कहना है। दूसरी चीज़ वो ये कहते हैं कि अगर आपको कॉम्प्लिकेशंस को कम करना है, अगर आप formocresol use कर रहे हो या पल्प डिवाइटलाइजर्स को यूज़ कर रहे हो और आप चाहते हो कि वो कॉम्प्लिकेशन ना आए और वो कम हो, तो आप उसकी कम क्वांटिटी यूज़ करो। ऐसा नहीं कि आप कॉटन को पूरा भर के formocresol में डिप करा के और चेम्बर में रख रहे हो और उसको क्लोज़ कर रहे हो। आप जो भी अमाउंट यूज़ करो बहुत ही कम यूज़ करो, जिससे कॉम्प्लिकेशंस के चांसेस कम हो जाएंगे। लेकिन अभी तक हमारे पास ऐसा कोई मेथड नहीं है। अगर आपको ऐसा कोई मेथड पता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको डिस्कस करूँगा। और जितने भी आर्टिकल्स मैंने अभी आपको बताया उन सारे आर्टिकल्स का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप उनको पढ़िए, आपको पता चलेगा कि हर आर्टिकल कोई ना कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट कर रहा है। तो यहाँ पर मैं यही कहना चाहूँगा कि formocresol का यूज़ हम जितना हो सके कम करें। सिंगल विजिट RCT के अंदर हमें formocresol का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप intracanal medicament दे रहे हैं तो आप कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को यूज़ करें। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। यहाँ पर मैंने formocresol को लेकर डिस्कशन किया है। हम किसी भी हंड्रेड परसेंट कंक्लूजन पर अभी तक नहीं आ पाए हैं। और भी आर्टिकल्स फाइंड आउट कर रहा हूँ, लेकिन मुझे कोई भी ऐसा आर्टिकल नहीं मिला जो ये कंक्लूड करता हो कि हाँ ये हंड्रेड परसेंट सेटिस्फैक्ट्री मेथड है। अगर आपको कोई आर्टिकल मिलता है आप प्लीज़ मुझसे शेयर करना। So this is doctor Sunil signing off.